कल्याण डोंबिवली नगर निगम आयुक्त ने अनाधिकृत निर्माणों के खिलाफ कार्रवाई के लिए ठोस कार्य योजना तैयार की है, जिसको देखते हुए वार्ड क्षेत्र के कुछ अधिकारियों को अन्य वार्डों में स्थानांतरित किया गया है, तो वहीं तीन मौजूदा वार्ड क्षेत्र के प्रभारी अधिकारियों को हटा दिया गया है। इस वार्ड में विवादास्पद रहे राजेश सावंत को भी हटाया गया है। बताया जा रहा है कि राजेश सावंत अतिक्रमणकारियों पर कोई भी कार्रवाई करने का साहस नहीं करते थे, क्योंकि इसमें एक बड़ा वित्तीय समीकरण होता है। लेकिन अब निगम प्रशासन कार्रवाई के लिए तैयार है। आपको बता दें कि कल्याण डोंबिवली नगर निगम को अनाधिकृत निर्माणों के बजाजपुरी के रूप में जाना जाता रहा है और पिछले ढाई दशकों में लाखों अनाधिकृत भवन और झोपड़ियाँ बनाई गई हैं। यहाँ ऐसी कई घटनाएँ हुई हैं जहाँ अतिक्रमण विभाग के कर्मचारियों और वार्ड क्षेत्र के अधिकारियों को समय-समय पर नागरिकों के आक्रोश का सामना करना पड़ा है।